मंत्री ktr ने कहा कि विश्व निवेश को हैदराबाद अपनी ओर आकर्षित कर रहा है। इतना ही नहीं, अनेकों क्षेत्रों में अपना महानगर सबसे आगे है। मंत्री ने आगे बताया कि विश्व का सबसे बड़ा अमेजॉन इनोवेशन सेंटर, विश्व में दूसरा सबसे बड़ा गूगल सेंटर हैदराबाद में स्थापित किया गया है। उन्होंने बताया कि हैदराबाद महानगर में अनेकों अग्रगामी सूचना प्रौद्योगिकी, वित्तीय सेवा संस्थाएं अपने कारोबार चला रहे हैं। मंत्री ktr ने IT तथा उद्योग विभाग की वर्ष 2020-21 की वार्षिक रिपोर्ट जारी की। तत्पश्चात उन्होंने मीडिया से बात करते हुए बताया कि देश के विकास में तेलंगाना राज्य प्रमुख भूमिका निभा रहा है। उन्होंने बताया कि तेलंगाना सभी क्षेत्रों में घुसते हुए आगे बढ़ता जा रहा है। मंत्री ने बताया कि अपने विभाग को पारदर्शी बनाए रखने के लिए प्रतिवर्ष विभाग संबंधित वार्षिक रिपोर्ट पेश की जा रही है। ktr ने बताया कि राज्य में IT क्षेत्र काफ़ी विकास किया है। मुख्यमंत्री kcr की नीतियां एवं उनकी निस्वार्थ मेहनत का असर है कि यह सब संभव हो पा रहा है। उन्होंने कई विषयों का जिक्र करते हुए बताया कि तेलंगाना राज्य क्लिष्ट परिस्थितियों में भी सूचना प्रौद्योगिकी तथा उद्योगों के क्षेत्र में अद्भुत विकास को हासिल किया है। मुख्यमंत्री kcr की दार्शनिकता का असर है कि देश भर में तेलंगाना अग्रगामी राज्यों के रूप में उभर रहा है। उन्होंने यह भी कहा कि दिल लगाकर मेहनत करने वाले हैं, इसीलिए यह विकास संभव हो पाया है।
లాస్ట్ సెవెన్ ఇయర్స్ కూడా ఒక్కసారి చూసుకున్నట్టయితే ఏ రకమైన మార్కీ నేమ్స్ అంటే ఏ రకమైన ప్రపంచవ్యాప్తంగా ప్రఖ్యాతిగాంచిన పరిశ్రమల్ని దిగ్గజాల్ని తెలంగాణ ఆకర్షించిందో కూడా ఒక్కసారి I would like to refresh your memory. Back in 2015, Google and Telangana government had entered into an agreement, you know, to set up their largest campus outside of their headquarters in Mountain View, California, in Hyderabad here. In 2016, again, 19th May, Apple's largest development center outside of United States was also launched in the presence of Honorable Chief Minister and, uh, Tim Cook, uh, in Hyderabad again. Amazon's largest development center in the world, not the second largest, the first largest center in the world today is in Hyderabad, not in Seattle. And that has been again launched. దాని ఫౌండేషన్ స్టోన్ రెండు వేల పదహారులో వేసుకున్నాము. పదిహేడులో, పద్దెనిమిదిలో మూడు ముప్పై లక్షల మూడు మిలియన్ స్క్వేర్ ఫుట్ ఆర్ ముప్పై లక్షల స్క్వేర్ ఫుట్ల క్యాంపస్ని, ప్రపంచంలోనే అతిపెద్ద అమెజాన్ క్యాంపస్ని ఇక్కడే ఆవిష్కరించుకున్నాం. ఆ తర్వాత అమెజాన్ సంస్థనే ఇంతకుముందు నేను చెప్పినట్టు Amazon web services data centers ఏవైతే ఉన్నాయో దానికి కూడా ఒక ఇరవై వేల కోట్ల పెట్టుబడిని పోయిన సంవత్సరం ఆకర్షించుకున్నాం. సేల్స్ ఫోర్స్ గురించి కూడా నేను ఇందాకే చెప్పాను మీకు. Their largest facility is right here. They also have come in 2017. Now they are also growing rapidly. Uber, అందరికీ ఊబర్ తెలుసు. Uber's second largest center in the world is also in Hyderabad. Again, that was inaugurated in 2016, 25th February. Micron is one of the largest chip makers in the world. వారిది కూడా మనం largest development center again outside of their headquarters has been inaugurated in 2019. ఇది కూడా తెలంగాణ వచ్చిన తర్వాత పెట్టుబడి.
तेलंगाना उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की वर्तमान संख्या 24 को बढ़ाकर 42 करने की मांग करते हुए केंद्रीय गृह सहाय मंत्री जी किशन रेड्डी देश के कानून एवं न्याय मंत्री रविशंकर प्रसाद से मिले। उच्चतम न्यायालय में मुख्य न्यायाधीश एस वी रमना से बात कर कानून मंत्री ने किशन रेड्डी की मांग पर सकारात्मक निर्णय सुनाया है। केंद्रीय गृह सहाय मंत्री जी किशन रेड्डी ने बात करते हुए बताया कि उन्होंने केंद्रीय मंत्री के नाते कई बार न्यायाधीशों की संख्या को बढ़ाने का प्रस्ताव रखते हुए कानून मंत्री से आग्रह किया है। किशन रेड्डी ने बताया कि केंद्रीय कानून एवं न्याय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने मेरे समक्ष ही प्रस्तावित फाइल पर अपनी स्वीकृति देते हुए हस्ताक्षर किए हैं। इसके लिए उन्होंने केंद्रीय कानून मंत्री का आभार व्यक्त किया। केंद्रीय मंत्री ने बताया कि न्यायाधीशों की संख्या बढ़ाने से न्याय प्रक्रिया में तेजी आती है। राज्य में न्याय प्रक्रिया के गति आने से तेलंगाना उच्च न्यायालय देश के लिए एक प्रेरणादायक न्यायालय साबित होगा, ऐसा मेरा विश्वास है। आज से मध्याह्न के समय का लॉकडाउन उठा दिए जाने से नगर द्वय में सभी व्यापार आदि प्रातः छः बजे से सायं पाँच बजे तक यथावत चले। यहाँ साय छः बजे से पुलिस पुनः लॉकडाउन को सख्ती से अमल करेगी। लोगों को घर पहुंचने के लिए एक और अतिरिक्त घंटे की राहत सायं छः बजे तक मुहैया कराई जाने से सायं छः बजे से अगले दिन प्रातः छः बजे तक लॉकडाउन को पूरी सख्ती के साथ अमल किया जाएगा। आज से जून 19 तक लॉकडाउन के नए नियम अमल में रहेंगे। भारतीय जनता पार्टी तेलंगाना राज्य शाखा के मुख्य नेताओं ने आज राज्य में भाजपा की स्थितियों की चर्चा करने के लिए एक बृहद बैठक की। इस बैठक में केंद्रीय गृह सहाय मंत्री जी किशन रेड्डी, प्रकाश जी, पार्टी के राज्य शाखा प्रभारी तरुण चुग, राज्य शाखा अध्यक्ष bandisanjaykumar आदि नेता ने भाग लिया। इस बैठक में पार्टी की तेलंगाना में अपनाई जाने वाली नीतियों के संबंध में कोर कमेटी सदस्यों के साथ भी चर्चा की गई। पश्चिम बंगाल के गत विधानसभा चुनाव में भाजपा की ओर से प्रकाश जी ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। इस कारण तेलंगाना भाजपा की जिम्मेदारियां भी आला कमान ने प्रकाश जी को सौंपी है। गांधी अस्पताल में कोरोना का उपचार करवाए कोविड पीड़ित रोगी अस्पताल से डिस्चार्ज होकर अपने अपने घरों को जा रहे हैं। अस्पताल से डिस्चार्ज हो रहे लोगों की संख्या काफ़ी अधिक है, तो वहीं अस्पताल में भर्ती हो रहे नए पीड़ितों की संख्या काफ़ी कम है, जिस कारण पीड़ितों की संख्या घटती जा रही है। गांधी अस्पताल गत 15 अप्रैल से 15 मई तक पूरी तरह खचाखच भरा हुआ था। उस समय की स्थिति यह थी कि रोगियों को बिस्तर मिलना भी मुश्किल हो गया था। तब प्रतिदिन 200 से 300 कोरोना पीड़ित भर्ती हो रहे थे। वर्तमान समय में यहाँ 70 से 80 लोग ही भर्ती हो रहे हैं। उस समय अस्पताल में 1600 से 1800 तक रोगी थे।
अब इस समय गांधी अस्पताल में मात्र आठ सौ तिहत्तर रोगी हैं, जिसका उपचार चल रहा है। यह ऐसा हो तो अस्पताल प्रशासन तथा कर्मियों को थोड़ी राहत मिली है। अब तक जिन्हें साप्ताहिक अवकाश लेने की स्थिति नहीं थी, अब उन कर्मचारियों को अपनी श्रेणी के अनुसार साप्ताहिक अवकाश प्राप्त करने की स्थिति में आ गए हैं। राज्य के पुलिस महानिदेशक को तेलंगाना उच्च न्यायालय ने आदेश दिया कि पत्रकार रघु पर दर्ज किए गए मामलों की पूरी जानकारियां उनके परिजनों को 14 जून के भीतर उपलब्ध कराई जाए। इस संबंध में न्यायमूर्ति जस्टिस के लक्ष्मण ने बुधवार को आदेश जारी किए। एक मामले के बाद एक दूसरा मामला दर्ज किया जा रहा है कहते हुए पत्रकार रघु की पत्नी गंजी लक्ष्मी प्रवीणा ने कोर्ट से आग्रह करते हुए सभी मामलों की जानकारियां उपलब्ध कराए जाने के आदेश देने का न्यायालय से आग्रह किया था। इस याचिका पर न्यायमूर्ति ने सुनवाई आरंभ की। याचिकाकर्ता के वकील रजनीकांत रेड्डी ने न्यायालय के समक्ष अपना पक्ष रखते हुए बताया कि पुलिस एक मामले में बेल प्राप्त करने के बाद एक और दूसरे मामले में रघु की गिरफ्तारी बताते हुए उन्हें लंबे समय तक जेल में रखने की कोशिशें कर रही है। रजनीकांत ने न्यायाधीश को यह भी बताया कि सभी मामलों की पुलिस द्वारा जानकारी प्राप्त हो तो उन न्यायालयों की शरण में हम जाएंगे। इस पर सरकारी पक्ष के वकील ने न्यायालय को बताया कि रघु पर बने मामलों की पूरी जानकारियां उपलब्ध कराने का आग्रह करें तो उस प्रार्थना पत्र के आधार पर मामलों की जानकारियां दी जाएगी। सरकारी वकील की इस दलील पर न्यायाधीश ने बताया कि याचिकाकर्ता की ओर से कोई निवेदन पत्र देने की आवश्यकता नहीं है और याचिकाकर्ता को 14 जून के भीतर मामलों संबंधी पूरी जानकारियां उपलब्ध कराने का आदेश डीजीपी को देते हुए मामले की सुनवाई आगामी 16 जून तक के लिए स्थगित कर दिया। तारनाका डिवीजन स्थित माणिकेश्वरी नगर में स्थानीय समस्याओं के परिष्कार हेतु उप महापौर ने जीएचएमसी अधिकारियों तथा टीटीयूसी के संस्थापक अध्यक्ष मोते शोभन रेड्डी के साथ मिलकर पदयात्रा की। इस मौके पर स्थानीय लोगों ने उप महापौर मोते श्रीलता से शिकायत की कि स्थानीय नाले में स्थित मिट्टी कचरे को साफ करवाया जाए। इस बात की पूरी जानकारी मोते शो-, शोभन रेड्डी ने उप महापौर को भी दी। उप महापौर मोते श्रीलता ने क्षेत्र में स्थित पेयजल लाइन के रिसाव की समस्या को तत्काल दूर करने का जलापूर्ति विभाग के अधिकारियों को आदेश दिया। उप महापौर ने स्थानीय लोगों से कहा कि माणिकेश्वरी नगर से संबंधित कोई भी समस्या हो तो वे उसकी दृष्टि में लाएं, जिसका वे तत्काल हल कराएंगी। साथ ही उन्होंने यह भी कहा कि तारनाका डिवीजन में जो भी समस्याएं हैं उन सभी का समाधान कर क्षेत्र का चहुमुखी विकास करने का लोगों को आश्वासन दिया। इस अवसर पर जीएचएमसी के जोनल कमिश्नर बी श्रीनिवास रेड्डी, उप आयुक्त मोहन रेड्डी, आईएमएचओ रविंदर गौड़, कार्यकारी अभियंता Asha Lata, assistant engineer Venkateswarlu, DGM David Raju, manager Krishna Prasad आदि उपस्थित थे।
तेलंगाना राज्य में शिक्षण संस्थाओं को आरंभ करने का मुहूर्त निर्धारित कर लिया गया है। इसी माह के 16 तारीख से नूतन शैक्षणिक वर्ष आरंभ होने जा रहा है। आठवीं कक्षा से दसवीं कक्षा तक इंटरमीडिएट विद्यार्थियों के लिए ऑनलाइन कक्षाएं आयोजित की जाएंगी। गत वर्ष की भांति विद्यार्थियों का नुकसान न हो, इस उद्देश्य से राज्य सरकार ने कदम उठाए हैं। सरकार इस दिशा में भी आगे बढ़ रही है कि यदि कोरोना मामलों की संख्या क्रमिक रूप से घटती गई तो सरकार द्वारा आगामी मास से एक दिन बाद एक की पद्धति से स्कूलों में शिक्षण व्यवस्था आरंभ करने की तैयारियां प्रगति पर है। इतना ही नहीं, राज्य सरकार ने शिक्षण संस्थाओं को मौखिक तौर पर यह कहते हुए आदेश दिया है कि जुलाई माह के अंत तक कोरोना के मामले घट जाएंगे, इस कारण सभी विद्यालयों को तैयार कर लिया जाए। राज्य में सड़क परिवहन निगम की बसों तथा मेट्रो रेल सेवाओं के समयों में संशोधन किया गया है। इसके अलावा अंतर्राज्यीय बस सेवाओं को आरंभ करने के विषय पर अभी पूर्ण विराम लगा हुआ है। लॉकडाउन की ढील अवधि का समय प्रातः छः बजे से सायं छः बजे तक रहने से यह निर्णय लिया गया है। राज्य सरकार द्वारा आदेश आने के पश्चात ही यहां से अन्य राज्यों के लिए बस सेवाएं आरंभ की जाएंगी। मुख्य रूप से आंध्र प्रदेश तथा महाराष्ट्र राज्यों के लिए तेलंगाना राज्य की बसें जाती है। राज्य के सभी जिलों में सायं छः बजे तक परिवहन व्यवस्था जारी है। वहीं हैदराबाद नगर में बसें प्रातः छः बजे से सायं पाँच बजे तक ही चलाई जा रही है। नगर में मेट्रो सेवाएं भी इसी के अनुरूप चल रही है। नगर में मेट्रो रेल सेवाओं का समय प्रातः छः बजे से सायं पाँच बजे तक निर्धारित किया गया है। राज्य सरकार के मुख्य सचिव सोमेश कुमार के आदेश से राज्य सचिवालय के कर्मी तथा अधिकारी अपने नियमित सेवाओं पर उपस्थित हो गए हैं। राज्य में कोरोना का प्रभाव कम होते जाने से राज्य मंत्रिमंडल ने लॉकडाउन नियमों में संशोधन कर ढील की अवधि को प्रातः छः से सायं पाँच बजे तक बढ़ा दिया है। इसी व्यवस्था के मद्देनज़र सरकारी कर्मचारी सभी अपनी ड्यूटी पर उपस्थित हो गए हैं। यह ऐसा हो तो आज कोविड नियमों के अनुसार 33% सरकारी कर्मचारी अपनी सेवाओं पर उपस्थित हुए। सरकार के अधिकारी रोटेशन पद्धति से कार्यालय आकर अपनी सेवाओं को अंजाम दिए हैं। वर्षा काल में सर्दी जुकाम, ज्वर, संक्रमण ज्वर का आना अधिक रहता है। वर्तमान समय में कोरोना संक्रमण भी जारी है। इन सभी के खतरों से बचने के लिए इम्यूनिटी, रोग निरोधक शक्ति का होना आवश्यक है। इसके लिए स्वास्थ्य विशेषज्ञों तथा डॉक्टरों का कहना है कि वर्तमान मौसम में उपलब्ध होने वाले फलों का नियमित रूप से सेवन करना चाहिए। इस मौसम में अनार, मौसम्बी, काला जामुन, सेब, पपीता, केले का सेवन करना चाहिए, क्योंकि इन फलों में रोग निरोधक शक्ति अधिक होती है। डॉक्टरों का कहना है कि इन फलों के खाने से मानव शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता के साथ साथ ताकत भी बढ़ती है। अनार के दानों में विटामिन बी सी सहित एंटीऑक्सीडेंट की मात्रा अधिक होती है, जो रोग प्रतिरोधक शक्ति को बढ़ाते हैं। इसी प्रकार काला जामुन में कैलोरीज की मात्रा कम तथा लौह, फैलोट, पोटेशियम विटामिन अधिक होती है। जो लोग अपना वजन घटाना चाहते हैं वे काला जामुन का सेवन करें। इसमें विटामिन ए तथा सी के साथ साथ अजीर्ण की समस्या भी कम होती है। इस मौसम में सेब का सेवन करने से शरीर हृष्ट-पुष्ट होने के साथ साथ जीवक्रिया दर भी बढ़ जाती है। विशेषज्ञों का कहना है कि बारिशों के मौसम में प्रतिदिन एक सेब अनिवार्य रूप से खाना चाहिए। इसी प्रकार चिकित्सकों तथा स्वास्थ्य सलाहकारों ने अनार के साथ साथ पपीता तथा केले का भी इस मौसम में नियमित रूप से सेवन करने का सलाह दिया है।